Hello students, today we are going to discuss electrochemistry NEET Direct 20, uh, DAY 26 previous years questions NEET के बेटा हम सॉल्व कर रहे हैं। पिछले लेक्चर में भी हमने सॉल्व किए थे और बच्चा बच्चों आज इस क्वेश्चंस को हम कर रहे हैं जो प्रीवियस ईयर्स में आए हुए हैं, पी, पी वाई क्यू एस, ठीक है ना बच्चों। तो ये क्वेश्चन दे रहा है for the cell reaction, for the cell reaction two F E three A Q plus two I A Q two F E two Q I two इतना दिया है बेटा। इसमें क्या निकालना है, del the cell of the reaction, standard Gibbs energy, यानी स्टैंडर्ड गिब्स एनर्जी हमें निकालना है, ठीक है। सेल रिएक्शन दिया है, गिवन फैराडे लॉ सारी कुछ इसमें दिया हुआ है, बस इसमें वैल्यू पुट इस फार्मूले बेटा हम इसमें क्या करेंगे बच्चों, निकालेंगे। तो चलिए बेटा हम लेते हैं ये क्वेश्चन नंबर आपका ये है आपका 19, यहाँ बेटा हम सॉल्व करते हैं। तो बच्चों ये हमने लिया यहाँ पे सॉल्व किया, क्वेश्चन नंबर बेटा है ये आपका बेटा 19, क्या है ये 19, ठीक है बच्चों। ये बेटा सीधे सीधे ये del standard Gibbs energy formula होता है, सारी वैल्यू आपको दी है एन एफ ना बच्चों ई not cell के, ठीक है। तो बेटा ये हो जाएगा आपका सीधे सीधे सारी चीज़ें दी हुई हैं, 2 लिख दीजिए 96, देखिए यहाँ पे सारी वैल्यू दी हुई है यहाँ पे 96500, तो ये बेटा यहाँ पे लगेंगे 96500 इंटू ये सेल कितना दिया है 0.24 देखिए दिए हैं यहाँ पे कितना दिया है बेटा बच्चों, ये हो गया आपका, अ, 9625 और ये ई स्टैंडर्ड, ये बेटा देखिए सेल कितना दिया 0.24 पी के, तो ये हो जाएगा बच्चों 0.24 जूल पर बेटा मोल के, ठीक है ना। तो बच्चों अब यहाँ आपने निकाल लिया, ये हो जाएगा 46320 जूल पर मोल के। तो हम फिर इसको इसमें कर लेते हैं, ये आ जाएगा, इससे सॉल्व करेंगे 46.32 किलो जूल बच्चा हो जाएगा पर मोल के। तो इसका आंसर बेटा करेक्ट ऑप्शन, ऑप्शन, ऑप्शन हो जाएगा क्या होगा बेटा यहाँ पे ऑप्शन इसका हो जाएगा ये 1, ठीक है ना बच्चों। तो करेक्ट ऑप्शन बेटा ये 1 हो गया, minus forty six point three two kilo joule पर मोल के, ठीक है ना बेटा। अब आते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर बेटा 20 क्या कर रहा है, क्वेश्चन नंबर 20 क्या कर रहा है, the number of Faraday F required to produce 20 gram of the calcium from the molten calcium chloride, atomic mass of calcium 40 gram per mole is. तो बच्चों यहाँ हमने 20 लिया, ये क्या हो जाएगा बेटा, हम सीधे सीधे लेंगे यहाँ पर W is equal to Z into Q के। क्यू इज इक्वल टू क्या हो गया, डब्ल्यू बाई जेड के। ये क्या हो जाएगा बच्चों, बच्चों ट्वेंटी अपन हो जाएगा ये फोर्टी बाई टू के, ठीक है ना। या जेड बराबर क्या होता है, ई बाई हमने मान लिया एफ के, ठीक है। तो ये हो जाएगा बेटा आपका सीधे आ जाएगा वन फैराडे, ठीक है ना। ये हो जाएगा करेक्ट आंसर आपका वन फैराडे। ये हो गया बेटा करेक्ट आंसर क्या होगा इसका, हम कह सकते हैं वन। वन क्या है यहाँ पे, ये हो जाएगा बेटा करेक्ट आंसर जो है वन, ये होगा आपका, आ, ये हो जाएगा आपका वन। वन मतलब ये हो गया आपका, तो बच्चों आंसर हो गया इसका फोर, ठीक है ना। अब आते हैं बेटा हम <clears throat> क्वेश्चन नंबर आते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर हम बात करते हैं ट्वेंटी टू, ट्वेंटी वन के। On the electrolysis of dilute sulphuric acid using the platinum electrode, the product obtained at anode will be. ये बच्चों क्या, हाँ तो बच्चों हम इस क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को बेटा हम ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं, या हम बेटा ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं। ये या हमने बेटा लिया यहाँ पे सी ए, बच्चों ले लिया C L two, C A two plus two C L minus बच्चों। तो ये कह रहा है C A two plus is formed, कैसे हो रहा है ये, मोल्टन स्टेट में है ना बच्चों, मोल्टन स्टेट, मोल्टन स्टेट मतलब गलित अवस्था बोलते हैं हिंदी में, सी ए सी एल टू के, ठीक है बच्चों। तो यहाँ हम कह सकते हैं बच्चा कि सी ए टू प्लस ये क्या कर रहा है, टू इलेक्ट्रॉन रिलीज कर रहा है, सी ए ये क्या हो गया आपका, ये इक्वल सोल्यूशन। तो हम कह सकते हैं टू फैराडे यानी वन मोल कितने के है ये, फोर्टी ग्राम के। तो वन फैराडे, टू फैराडे में फोर्टी मोल, वन मोल, तो वन फैराडे में कितना हो जाएगा, ट्वेंटी ग्राम के। तो आंसर ये हो गया one Faraday, here is the बेटा आंसर, राइट। अब आते हैं बेटा, ये देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी बेटा हो गया, हमने दो तरह से सॉल्व किया, देख लीजिए, ठीक है बच्चों। अब आते हैं बेटा <clears throat> ये ट्वेंटी ग्राम के। अब आते हैं बेटा यहाँ पे हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन क्या कर रहा है कि on electrolysis of dilute sulphuric acid using the platinum electrode the product obtained is anode will be, ठीक है ना बच्चों। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन करा है, हम कह सकते हैं यहाँ पे तो, प्रॉब्लम नंबर ट्वेंटी वन ये करा है dissociation of H two S O four. क्या हो रहा है ये, dissociation of H two S O four, यानी H two S O four ये होगा आपका two H plus aqueous S O four minus two aqueous, ठीक है। डिसोसिएशन ऑफ वाटर क्या हो रहा है ये, डिसोसिएशन ऑफ वाटर ना बेटा। तो ये कह सकते हैं जैसे कि हमने एच टू ओ मान ली लिया, डिसोसिएट हो रहा है वाटर का तो एच प्लस हो गया, एक्वस हो गया। अब बच्चों ये ओ एच आयन हो गया, एक्वस हो गया, ठीक है ना बेटा, ठीक है। अब बेटा एट एनोड पे क्या होता है, यहाँ पे एट एनोड पे, एट एनोड पे क्या होगा, ये फोर एट एनोड हमने लिया एट एनोड पर, क्या लिया यहाँ पे एट एनोड पे, तो ये हो जाएगा मान लीजिए फोर ओ एच हमने लिया यहाँ पे, तो ये हो गया बच्चों two H two O plus ये हो जाएगा बेटा लिक्विड, ये बेटा निकल जाएगी ऑक्सीजन गैस, ठीक है ना, ये प्लस होगा फोर इलेक्ट्रॉन, यानी कि ऑक्सीजन गैस आपकी यहाँ पे निकली, ठीक है ना। अब यही चीज़ एनोड पे देखिए हो रहा है एट एनोड पे, ठीक है ना बच्चों। अब ये बेटा हम लेते हैं एट कैथोड पे, क्या लेते हैं बेटा यहाँ पे एट कैथोड पे, तो एट कैथोड पे क्या होगा टू एच प्लस, ये हो जाएगा बच्चों aqueous plus two electron release हो रहा है ना बेटा, ये एच टू गैस। यहाँ बेटा आंसर जो होगा ये आएगा, क्या आएगा बेटा ये ऑक्सीजन, क्या होगा ये ऑक्सीजन है ना बेटा, ये ऑक्सीजन, यानी आंसर आपका ये होगा oxygen gas, option correct option one, ठीक है ना बेटा। अब आते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू के, कह रहा है the molar conductivity of zero point zero seven mole acetic acid is twenty siemens centimetre square है ना per mole, what is the dissociation constant of the acetic acid, correct answer. तो बेटा ये हम आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू बेटा क्या कहता है बच्चों, यहाँ आते हैं ये question number twenty two, twenty two हम यहाँ सीधे आ जाएंगे। ये इनफाइनाइट बेटा है मोलर कंडक्टिविटी, ये बच्चों कितना दे रहा है ट्वेंटी सीमेंस सेंटीमीटर स्क्वायर, ये क्या दे रहा है बेटा पर मोल के, क्या दे रहा है ये आपका बेटा पर मोल के, ठीक है ना। अब बच्चों हम यहाँ पे ले लेते हैं बेटा, तो ये हो जाएगा बेटा यहाँ पे ये मोलर कंडक्टिविटी एसिटिक एसिड, ठीक है, ये हो जाएगा मोलर कंडक्टिविटी और ये हो जाएगा आपका मोलर कंडक्टिविटी, है ना। ये बच्चों, बच्चों क्या हो रहा है एच प्लस के, ये हो जाएगा बच्चों फिफ्टी प्लस हो जाएगा बच्चों थ्री हंड्रेड फिफ्टी, तो हो जाएगा four hundred siemens centimetre square पर मोल के, ठीक है ना। अब हम आते हैं बच्चों अल्फा, अल्फा लेते हैं तो ये होगा molar conductivity upon infinite molar conductivity, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी अपन फोर हंड्रेड, तो हो जाएगा वन अपन ट्वेंटी के। तो फिर उसके बाद बच्चों हम के is equal to बेटा लेते हैं यहाँ पे, यहाँ बेटा हम के ये निकल गया बेटा आपका बच्चों, अल्फा निकल गया यहाँ पे। अब बेटा हम यहाँ पे लेते हैं के C alpha square upon one minus alpha के, तो ये हो जाएगा सी अल्फा स्क्वायर के। तो यहाँ बेटा हम क्या लेंगे सेवन इंटू टेन के power minus three into one upon twenty का होल स्क्वायर, तो हो जाएगा सेवन इंटू टेन के पावर माइनस थ्री, ये हो जाएगा बेटा upon one upon four into ten के पावर माइनस टू सॉल्व करेंगे तो, तो ये बेटा आ जाएगा one point seven five into ten के पावर माइनस फाइव मोल, ये बेटा हो जाएगा पर बच्चों हो जाएगा ये लीटर के, ये बेटा आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है। अब बच्चों हम आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ये हो गया बेटा आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू हो गया बेटा। आपको आएँगे बेटा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की बात करते हैं, है ना बच्चों। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री क्या कर रहा है कि the molar conductance of sodium chloride H C L sodium acetate infinite dilution of one two six इतना दिया है, four two six point sixteen ninety one point zero seven centimetre square respectively. The molar conductance of acetic acid infinite dilution, choose the right option in your answer. ठीक है बच्चों, तो कल चलते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री हम सॉल्व करते हैं बेटा। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री क्या है बच्चों, अब ये बेटा ये देखिए मोलर कंडक्टिविटी, ये क्या ले लिया हमने बच्चों, सोडियम क्लोराइड, क्या हो गया बेटा ये एन ए प्लस ये क्या हो गया बच्चों मोलर कंडक्टिविटी, ये हो गया बेटा सी एल माइनस के। इसी तरह हम सबका निकाल लेंगे, एच सी एल का लिया है हमने तो ये मोलर कंडक्टिविटी हो गया बेटा ये एच प्लस हो जाएगा बेटा, ये बच्चा हो जाएगा, ये हो जाएगा सी एल माइनस। इसी तरह हम किसका निकाल लेंगे, एस सोडियम एसीटेट का निकालेंगे, ठीक है ना। देखिए इसका निकाल लिया हमने, तो ये हो जाएगा बेटा एन ए प्लस, ये हो जाएगा बच्चों C H three C O O इसके, ठीक है ना। अब हम इनको मान लेते हैं, हम इसका ले लेते हैं एक और सोडियम का क्या हो जाएगा एक्स, फिर सी एल का क्या हो जाएगा बेटा वाई, फिर बच्चों इसका क्या हो जाएगा एच प्लस का क्या होगा जेड, और फिर बेटा इसका क्या हो जाएगा C H three C O O का हो जाएगा डब्लू। तो गिवन दिया हुआ है आपका यहाँ पे सीधे सीधे ना बेटा, तो ये हो जाएगा एक्स प्लस वाई है ना, कितना हो जाएगा one two six point four five के। तो वाई प्लस जेड क्या हो जाएगा four two six into one six के। तो बच्चों ये हो जाएगा आपका एक्स प्लस डब्लू, क्या होगा एक्स प्लस डब्लू, ये आ जाएगा आपका नाइन्टी वन, ठीक है। From the about, from the above equation, three equation की वैल्यू आ जाएगी जेड प्लस डब्लू, यानी three equation from about, from the above equation हम इक्वेशन से हम ले निकालेंगे यहाँ पे। तो बच्चों जे प्लस डब्लू आ जाएगा ये थ्री हंड्रेड नाइनटीन पॉइंट कितना आ जाएगा सेवेंटी वन के, है ना बेटा। तो ये हो गया बच्चा आंसर। तो हम कह सकते हैं बेटा इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, ये इसका ऑप्शन जो दिया हुआ है ऑप्शन नंबर बेटा वन, ठीक है बेटा। इस तरह से बच्चों सारे क्वेश्चन हुए हैं, इसे आप देखिएगा ध्यान से, है ना। अगर जहाँ हमें बेटा डाउट होगा हम फिर बेटा डिस्कस करेंगे, ठीक है बच्चों। ओके बेटा, फिर आगे हम इसे हम बच्चों कंटिन्यू करेंगे।